सबसे पहले यहाँ पे कुछ बेसिक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ताकि जितने भी लोग हैं ना, जितने भी लोग मेरे स्ट्रीम को देख के जो जो चीज़ मैं कहूँगा उनको ये डिफ़िकल्ट ना, ना लगे कोई भी चीज़, ठीक है, मतलब ईजिली समझ में आ जाए। तो सबसे पहले कुछ बेसिक कंसेप्ट मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ। एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा, मार्केट जब भी कोई भी बड़ा गैप डाउन या फिर कोई भी बड़ा गैप अप लगाती है, ठीक है, अगर वो 200 पॉइंट से ज़्यादा है, अगर वो 200 पॉइंट से अगर ज़्यादा का गैप अप है या फिर गैप डाउन है, उस टाइम पे, उस टाइम पे क्या होता है ना, जो मार्केट का स्टेबिलिटी होता है ना, वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं दिक्कत होता है उसमें, ठीक है। 200 पॉइंट का गैप डाउन आके मार्केट क्या होता है ना, एक और फॉल में जाता है, एक बड़ा गैप मार्केट में आ जाता है, जिसके वजह से क्या होता है, मार्केट थोड़ा बहुत वर्ल्ड क्रिएट करने लगता है, या तो और डाउन चला जाएगा या तो और ऊपर जाके फिर नीचे आ जाएगा, ऐसा करेगा। तो इस टाइम पे क्या होता है ना, जब भी 200 पॉइंट से बड़ा का कोई भी गैप अप या गैप डाउन होगा मार्केट में, उस टाइम पे क्या करना है ना आपको, जो भी आपने ट्रेड आइडेंटिफाई किया हुआ है ना, कोई भी इंपॉर्टेंट आपका अगर सपोर्ट आपने आइडेंटिफाई किया, कोई भी इंपॉर्टेंट आपने रेजिस्टेंस आइडेंटिफाई किया, वहां पे आप ट्रेड को थोड़ा सा ना अवॉइड कर दीजिए। या फिर आप ऐसा टेक्निक यूज कर सकते हैं, जैसे अगर मार्केट 200-300 पॉइंट या 500 पॉइंट गैप डाउन या गैप अप हो रहा है, उस दिन मैं ट्रेड ही नहीं करूंगा। ये सबसे बेस्ट डिसीजन आपका होगा। अगर आपने इस चीज़ को इंप्लीमेंट कर लिया ना, अपने ट्रेडिंग में इंक्लूड कर लिया ना, तो आप देखोगे काफ़ी टाइम जो है ना आपका जो वो लॉस वाला जो ट्रेड है ना वो मिनिमाइज हो जाएगा। हमें देखिए स्टॉक मार्केट में क्या है ना, डेली प्रॉफिट नहीं चाहिए होता है। क्या होता है, डेली प्रॉफिट हम लोगों को नहीं चाहिए होता है, हम लोगों को सर्वाइव करना है मार्केट में। जो पैसा मार्केट देगा हम लोगों को, उस पैसे को अपने पास रखना भी होता है, उस पैसे को हमें प्रोटेक्ट भी करना होता है, एंड उसी पैसे से दोबारा से हम लोग मार्केट में प्ले आउट करते हैं। इसीलिए हम, हम ट्रेडर्स की फर्स्ट प्रायोरिटी क्या होगी, हम ट्रेडर्स की फर्स्ट प्रायोरिटी ये होगी खुद को बचाना। अगर आप ही नहीं बचे तो और कोई फायदा नहीं है। जैसे आपको पता है ना, हेल्थ is wealth, आप लोगों को पता है ना, डॉक्टर्स बोलते हैं हेल्थ is wealth. अगर आपका हेल्थ सही रहेगा तो आप जिंदगी भर पैसा कमाएंगे, राइट। ये कहावत सुना है ना आपने। अगर आपका हेल्थ सही रहेगा सर, तो आप जिंदगी में तो कुछ ना कुछ तो कर ही लेंगे, है ना, कुछ ना कुछ तो आप कर ही लेंगे सर लाइफ में, कुछ भी काम करें। अगर आप इस दुनिया में आए हैं तो कोई भी ऐसा है इंसान जो नहीं बिना खा के ही मर रहा है, कुछ ना कुछ तो कर रहा है ना, तो वो हेल्थ के वजह से कर रहा है। अगर उसका हेल्थ है तो सब कुछ सही है, आप कुछ ना कुछ कर लोगे। बस वही सेम चीज हम लोगों का कैपिटल, अगर कैपिटल है तो आज ही नहीं तो कल मैं ट्रेड तो कर ही लूंगा, लेकिन अगर ये चला गया ना एक बार तो और कुछ नहीं रहेगा मार्केट में, because इसके बिना मार्केट में और कुछ होता ही नहीं है, सब कुछ इसी के ऊपर में चल रहा है। मार्केट में अगर कैपिटल आया है तो मार्केट ऊपर जाएगा, अगर कैपिटल मार्केट से निकल रहा है तो मार्केट नीचे जाएगा। सो, ये बेसिक चीज मैंने आप लोग को बता दिया। हमेशा ध्यान रखिएगा, कैपिटल है तो सब कुछ है, कैपिटल नहीं है तो नहीं पॉसिबल हो पाएगा ट्रेडिंग, ठीक है। चलिए अभी हम लोग आते हैं मार्केट पे।
कहीं ना कहीं बाइंग की एक्टिविटी दिख रही है मुझे, तो मैं यहाँ पे बाइंग वाला दे देता हूँ फिलहाल तो। ओके, चलिए यहाँ पे मैंने बाइंग की एक्टिविटी मुझे दिख रही है banknifty में, सो मैंने यहाँ पे एज आ दिया है आप लोगों को, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे banknifty पे थोड़ा बहुत। एंड निफ्टी में भी बाइंग आ रही है। ओके, डोजी कैंडल निफ्टी ने यहाँ पे दिया है वन मिनट, हम्म, ठीक है, इसका पंद्रह आठ सौ छप्पन में एक मिनट रुकिए, थोड़ा सा रुक जाइए, फिफ्टीन नाइन हंड्रेड तक में भी एक पॉसिबिलिटी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, वॉच कीजिए। एक सपोर्ट, एक छोटा सा सपोर्ट मिल रहा है डोजी का निफ्टी को, ठीक है, एक छोटा सा सपोर्ट मिल रहा है निफ्टी को, हम्म, ठीक है, ये लेवल के आसपास। लेट्स सी व्हाट हैपन, किस तरीके से ये प्ले आउट वगैरह हो रहा है। बाकी देखिए अभी आप लोगों को कुछ दिन स्ट्रीम थोड़ा बहुत लगेगा सर ये क्या समझा रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है, बट कुछ दिन आप लोग देखिए मेरा स्ट्रीम को, बहुत मजा आएगा आप लोगों को। ओके, कि कहाँ कहाँ बायर्स हैं, तो मैंने यहाँ पे कंफर्म कर दिया है पहले कि बाइंग हो रही है। banknifty मॉर्निंग से ही बाइंग वगैरह आ रही थी एंड निफ्टी में बाइंग फाइनली यहाँ पे कुछ बायर्स एक्टिवेट होने का ट्राइंग हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पे देखना पड़ेगा कि अगर ये ऊपर जा रहा है, एक मिनट थोड़ा सा रुकिए, देखिए ये पॉसिबिलिटी है, जैसे मान लेते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर ये इस तरीके से ऊपर जा रहा है, ऊपर जाने के बाद, ऊपर जाने के बाद ये फॉल कर रहा है, फॉल करने के बाद अगर मुझे कुछ ऐसा एक्टिविटी दिखा तो मैं यहाँ पे आपको कहूँगा कि सर यहाँ पे आप सेलर्स कहीं ना कहीं एंट्री कर रहे हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे बायर्स की एक्टिविटी आप लोगों को दूंगा कि बायर्स एक्टिवेट हो रहे हैं एंड सेलर्स एक्टिवेट हो रहे हैं। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होगा कि अभी के करंट मार्केट में हो सकता है दस पंद्रह मिनट या फिर एक घंटे तक मार्केट में कुछ बायर्स रहे, कुछ सेलर्स रहे, इससे आप लोगों को ईजी हो जाएगा, इसीलिए मैं कह रहा हूँ। क्योंकि अगर मैं ये बोलूँगा आपको देखिए ट्रेन लाइन का ब्रेकआउट हो गया है, ट्रेन लाइन का रिटेस्ट होगा, ये होगा वो होगा, कंफ्यूजिंग करने से कोई फायदा नहीं है, इसलिए फ्रंट पे मैं दे दूंगा आपको, जो डिसीजन लेना है आप खुद ले लीजिएगा। फिलहाल अभी कुछ बाइंग वगैरह हो रही है, इसीलिए मैंने यहाँ पे बाइंग एक्टिविटी आप लोगों को फ्रंट में यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, सो थोड़ा बहुत जो है पुल बैक ले रहा है निफ्टी, लेने देते हैं पुल बैक इसको। यहाँ पे ये लेवल अचीव हुआ इसका banknifty का, ठीक है ना। अभी banknifty के पास भी बहुत अच्छा मौका है थोड़ा बहुत पाउस लेने का या फिर थोड़ा बहुत फॉल करने का, क्योंकि अगर इस तरीके से ऐसे चला गया तो आज का शायद मार्केट उतना कंफर्टेबल नहीं रहेगा प्रॉपरली कुछ भी एक्टिविटी करने के लिए। ओके, थोड़ा बहुत यहाँ से वो पॉज ले या फिर रिजेक्शन वगैरह करे, थोड़ा बहुत फॉल वगैरह करे, इसीलिए ये भी अभी डिसाइड कर रहा है कि मैं भी अब एक काम करता हूँ, मैं भी अब फॉल करता हूँ, ठीक है ना। ये सोच रहा है कि ठीक है यहाँ पे फॉल तो करना है लेकिन क्या करूँ, लेकिन ये इस सपोर्ट कर रहा है, निफ्टी इसको सपोर्ट करेगा थोड़ा बहुत, मे बी, लेट्स सी, देखते हैं अभी क्या होता है।
सर देखिए निफ्टी जाने के लिए प्रिपेयर नहीं हो रहा है सर, समझ रहे हैं बात को यहाँ पे, देखिए ध्यान दीजिएगा, समझने की बात है सर, निफ्टी इंटरेस्टेड नहीं है ऊपर जाए, एंड banknifty क्यों इतना ऐसे करके ऊपर चला गया एकदम सीधा। ठीक है बायर्स एक्टिवेट है, मैंने मॉर्निंग पे कहा आप लोगों को, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं ये सस्पिशियंस आप लोगों को नहीं लग रहा है थोड़ा बहुत, तो इतना हेवी मोमेंटम एंड यहाँ पे कहाँ ये क्यों नहीं जा रहा है ऊपर, बस इसी लेवल पे इसको भी थोड़ा बहुत ऊपर जाके अपना एक पेंडिंग है इसको भी अचीव थोड़ा बहुत करना पड़ेगा, फिर वो थोड़ा बहुत पॉज ले ले। इससे हमें सर ये समझ में आ रहा है कि कभी भी कोई भी रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट पे आप ये आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं सर कि यहाँ पे आप बाइंग कर ले, ये पॉसिबल नहीं है सर, ये फेक हो सकता है ऐसे करके, है ना, क्योंकि ये निफ्टी इसको लेके ही चलेगा, ठीक है। बाकी आप लोग वॉच वगैरह कीजिए, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, वॉच कीजिए, जैसा मैंने बोला सिर्फ आप लोग वॉच कीजिए। लेट्स सी ये चीज़ कैसा लगा आप लोगों को, समझ में आ गया ना कि किस तरीके से मैंने यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा बहुत गाइड करने का ट्राई किया कि सर निफ्टी में सस्पिशियंस है तो ये कैसे ऊपर जा रहा है, है ना। एंड इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट, हेवी बाइंग, कहाँ गई ये बाइंग, कहाँ गई ये बाइंग, क्या किया यहाँ पे निफ्टी ने, इसको सपोर्ट किया सर, बिकॉज दोनों को कॉम्बिनेट करके अगर हम लोग कुछ भी डिसीजन लेंगे ना तो काफ़ी ज़्यादा हमें बेनिफिट होता है। ओके, आगे से आप लोग करेंगे ना ऐसा, चैट में बताइए समझ में आई ये क्लिप। लेकिन निफ्टी सर यहाँ पे सेलिंग एक्टिविटी दिखा रहा है हम लोगों को, थोड़ा बहुत सेलर्स निफ्टी में कहीं ना कहीं एक्टिवेट होने का ट्राई कर रहे हैं। वन मिनट, समवेयर अराउंड ये लेवल के आसपास और मैं तो निफ्टी में सेलर्स कहीं ना कहीं एक्टिवेट थोड़ा बहुत हो रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। अगर ये फॉल करता है तो ये भी तो फॉल करेगा ना फिर। ऑब्जर्व कीजिए थोड़ा बहुत मार्केट को, अपडेट करता हूँ मैं आप लोगों को। देखिए कुछ लोग ट्रेड वगैरह कर ले रहे हैं, ठीक है, मैंने मना किया है मॉर्निंग पे ही आके कि सर ठीक है मैं दे रहा हूँ आप लोगों को कुछ भी, मैं जो भी एनालाइज करूँगा मैं बताऊँगा, बट ट्रेड ऐसे मत कीजिए। पहले मेरे को आप दो चार दिन दस दिन देख लीजिए कि मेरी एक्यूरेसी कैसी है या फिर किस तरीके से मैं बोल रहा हूँ, क्या मैं बोल रहा हूँ, मेरे बोलने के बाद मार्केट ऊपर जा रही है या फिर डाउन आ रहा है, क्या हो रहा है, उसके बाद आप डिसीजन लेना। ओके, सो यहाँ पे देखिए हम लोगों को एक बा-, सेलर्स की एक्टिविटी देखने को मिली। सो इसीलिए मैंने आप लोगों को यहाँ पे अपडेट किया था कि सेलर्स एक्टिवेट हैं, तो ऑलमोस्ट यहाँ तक हम लोगों को थोड़ा सा सेलिंग देखने को मिला, ठीक है ना।
अभी देखना पड़ेगा। अभी देखिए थोड़ा कंफ्यूजिंग जोन हो गया। अब confusing zone and critical zone के आसपास है, क्योंकि अब banknifty को एक सपोर्ट मिलने वाला है। अब banknifty एक मौका ढूंढेगा कि हाँ अगर मैं यहाँ से ऊपर जाता हूँ तो क्या निफ्टी भी एकदम ऊपर चला जाएगा? नहीं, अगर banknifty ऊपर जाता भी है ना तो निफ्टी स्लो डाउन होकर थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन में क्रिएट में जाएगा, क्योंकि निफ्टी में सेलर्स हैं। निफ्टी ट्राई करेगा, ठीक है मैं अगर ऊपर भी जा रहा हूँ तो ऐसे करके ऊपर जाऊंगा तो फिर इस तरीके से अगेन मैं एक और दे दूंगा फॉल। अब ये क्या करेगा, अगर यहाँ से ऊपर जा भी रहा है थोड़ा सा डाउन आएगा और ऊपर जाएगा, ऊपर जाने के बाद देन अगेन फॉल कर देगा। ऐसा होता है, दोनों एक साथ बिहेवियर लेके चलते हैं। निफ्टी में सेलर्स हैं फिलहाल, तो कहीं ना कहीं एक्टिविटी मुझे जितना दिख रहा है सेलर्स कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत और ज़्यादा एक्टिवेट हैं, लेकिन ऐसे डायरेक्टली व्यू दे देना थोड़ा बहुत ये रॉन्ग हो सकता है सर, ठीक है ना, क्योंकि चार्ट ही ऐसा है। सेलर्स की एक्टिविटी मुझे यहाँ पे कहीं ना कहीं दिखाई दे रही है सर, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। अगर ये नेगेटिव में गया तो सेलर्स यहाँ पे मार्केट में फिर दोबारा से आ सकते हैं। ओके, मैं एक्चुअली क्या है ना, एक फॉल का वेट कर रहा हूँ, ठीक है, मैं आप लोगों को बताया नहीं मैंने, बट मैं अभी एक ना फॉल का वेट कर रहा हूँ। फॉल नहीं आ रहा है, अगर फॉल नहीं आ रहा तो मेरे को अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे लोअर लो फॉर्मेशन क्रिएट किया है ना, एक, एक और लोअर लो क्रिएट कर दे उसके बाद ऊपर जाए तो ठीक है, बट बस मैं यहाँ पे एक फॉल का वेट कर रहा हूँ। I don't know आएगा कि नहीं आएगा, बट मैं एक फॉल का ही वेट कर रहा हूँ बहुत टाइम से ही, यहाँ से वेट, यहाँ से वेट कर रहा हूँ। फोर्टी मिनट से मैं वेट कर रहा हूँ एक फॉल का, बट नहीं आ रहा है फॉल। स्लो है थोड़ा सा मार्केट, लेजी बन चुका है। मॉर्निंग पे अच्छा मोमेंटम आया, एकदम से ह्यूज बाइंग आई, ह्यूज सेलिंग आई, ऊपर गया, बस साइलेंट हो गया मार्केट थोड़ा सा। लेट्स सी, देखते हैं फॉल आ रहा है कि नहीं। अगर बड़ा फॉल आ गया तो ठीक है, स्ट्रीम बंद कर देंगे हम लोग। फॉल का ही मैं वेट कर रहा हूँ और कुछ नहीं। अगर आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो फिर देखना होगा। यहाँ पे मेरा मिशन कंप्लीट हो गया आज का। मेरा व्यू था मार्केट फॉल करे, लोअर लो क्रिएट कर दिया मार्केट ने, ठीक है, अच्छी बात है। बाकी और हम लोग आज कुछ नहीं करने वाले हैं मार्केट में, ऐसे ही मार्केट करेक्ट करेगा सर, ऊपर नीचे ऊपर नीचे वर्टिकली क्रिएट करेगा। इसलिए मैंने मॉर्निंग पे ही आप लोगों को बोला कि banknifty पे अभी फिलहाल देखना सही नहीं रहेगा, निफ्टी पे ही सही रहेगा। देख सकते हैं आप लोग कौन है सेलर्स, कहाँ से आ गए ये सेलर्स। तो बाइंग आ रही थी ना मार्केट में, ह्यूज बाइंग आ रही थी, तो फिर से सेलर्स आ गए मार्केट में। So thank you so much everyone. Stream हम लोग क्लोज कर रहे हैं, टाइम हो रहा है ट्वेल्व फिफ्टीन। कल जब भी क्लास होगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा, मॉर्निंग पे, अर्ली मॉर्निंग पे होगा। ओके।